एक मासूम और खूबसूरत जानवर हरन। हरन एक बहुत मासूम और ख़ूबसूरत जानवर है। दुनिया भर में हरन की सौ के करीब अक़साम पाई जाती हैं। हरन अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया के सवाहिल बर आज़म में मिलते हैं। हरनों की खाल गहरी या हल्की गंदमी होती है। यूँ वो जंगल के माहौल में छुप जाते हैं और उन्हें ढूंढना आसान नहीं होता। हरन लचकदार, ठोस जिस्म और लंबी और मज़बूत टांगें रखते हैं ताकि पथरीले और कांटों भरे ऊँचे नीचे रास्तों पर बआसानी भाग सकें। ऊँची और लंबी छलांगें मारने और तैरने में ताक हैं। हमला करते हुए टांगें भी इस्तेमाल करते हैं। हरनों की हिस्से समाअत बहुत तेज़ होती है। वजह यह है कि इनके जिस्म के तमाम अज़लात कानों से जुड़े होते हैं। यही वजह है कि वो खड़े खड़े अपने कान रेडार की तरह घुमा लेते हैं और फ़ौरन जान जाते हैं कि फ़लाँ आवाज़ कहाँ से आई। इनकी आँखें मुँह के अतराफ़ में वाक़ हैं, इसलिए बैक वक्त आगे पीछे और सामने के मनाज़िर देख लेते हैं। इसीलिए कोई जानवर छुप कर इन पर हमला नहीं कर पाता। हरनों की हिस्से शामा यानी सूंघने की सलाहियत भी शानदार है। दर हकीकत वो शिकारी जानवर की बू सूंघ कर ही इनकी मौजूदगी से बाखबर होते हैं। हरन अक्सर अपनी नाक ज़बान के साथ चाट कर साफ़ करते हैं ताकि इनके सूंघने की सलाहियत हर वक्त बेदार रहे। हरन को अगर चिड़ियाघर में मनपसंद खाना पीना मिले तो वहाँ भी बखुशी रह लेते हैं। जहाँ हरन बसते हैं। हरन ऐसे इलाके में बसते हैं जहाँ घास के मैदान, जंगल और पानी वाफिर हो। जंगल इसीलिए कि हर हरन रात को वहीं बसेरा करते हैं। ख़तरा हो तो जंगल ही में छुप कर जान बचाते हैं। हरनों की कुछ अक़साम पहाड़ी वादियों में मिलती हैं और जनूबी अमेरिका के घने जंगलात में भी बसती हैं। हरनिया और इनके बच्चे रेवड़ की शक्ल में रहते हैं।
रेवड़ में एक दो हरन भी होते हैं। रेवड़ तीस मील के दायरे में रहता है। हरनों के मुँह और खुरों और दीगर जिस्मानी अज़ा पर बू छोड़ने वाले गदूद होते हैं। वो दरख्तों और पौधों से मुँह रगड़ कर इन पर अपनी बू मलते हैं ताकि दूसरे हरनों को पता चल जाए कि ये इनका इलाका है। हरन अपने इलाके से बहुत वाबस्ता होते हैं। हरनों की खुराक। हरन पत्ते, टहनियाँ, घास, फल और छोटे पत्ते खाते हैं। उन्हें देखकर लगता है कि वो सारा दिन खाते रहते हैं, हालाँकि ऐसी कोई बात नहीं। दरअसल हरन भी खुराक हज़म करने की खातिर गाय भैंसों की मानिंद जगाली करते हैं। देर बाद जब ग़िज़ा अच्छी तरह पिस जाए तब इसे निगलते हैं। हरनों के बलाई जबड़े में दांत नहीं होते बल्कि पैड नस्ब होते हैं। इसकी मदद से वो बआसानी पत्ते तोड़ सकते हैं। सींग की कहानी। चीन में मिलने वाले आबी हरन के अलावा तमाम हरन सींग रखते हैं। हरनियों में सिर्फ रंडेर हरनी सींग रखती है, वरना बकिया अकसाम की हरनियों के सींग नहीं होते। ये सींग एक तरह की हड्डी है जो उनके सरों पर उगते हैं। हरन के हर किस्म में सींगों की लंबाई और डिज़ाइन मुख्तलिफ़ हैं। हरनों के सींग दुनिया में तेज़ तरीन नशोनुमा पाने वाली बाफ़त हैं। ये दो तीन माह में पूरी लंबाई तक पहुँच जाते हैं। हरन के सींग एक साल बाद गिर जाते हैं, फिर नए उगाते हैं। सींगों की लंबाई से भी एक हरन की उम्र का अंदाज़ा लगाना मुमकिन है। जिस हरन के सींग जितने ज़्यादा लंबे हों, इसकी उम्र इतनी ही ज़्यादा होगी। सबसे बड़ा हरन मोस दुनिया का सबसे बड़ा हरन है। ये कांधों तक छः सात फीट ऊंचा और 720 किलो तक वज़नी होता है। मोस अमेरिका, कनाडा, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड के जंगलों में मिलता है। बड़े सींग इसकी पहचान है, जो दो फीट तक लंबे होते हैं, लेकिन मादा हरन के सींग नहीं होते। दरख्तों के पत्ते और लंबी घास खाते हैं, क्योंकि अपना भारी सर झुकाने और फिर उठाने में दिक्कत महसूस करता है। एक दिन में बत्तीस किलो ग़िज़ा चट कर जाता है। सबसे छोटा हरन। दुनिया का सबसे छोटा हरन पोदो अर्जेंटाइन, चिली, पीरू और कोलंबिया में पाया जाता है।
तेरह से सत्रह इंच ऊँचा और तैंतीस इंच तक लंबा होता है। बड़ा चुस्त और चालाक है। पत्ते और बीज वगैरह खाते हुए बार बार पिछली टांगों पर खड़े होकर हवा में सूंघता है। यूँ वो देखता है कि कोई शिकारी जानवर इसकी ताक में तो नहीं। ख़तरा हो तो पोदो कभी दाएँ और कभी बाएँ को दौड़ता हुआ फ़रार हो जाता है। लड़ना भिड़ना काम बुरा है। हरन अमूमन खामोशी से चरते हैं, लेकिन दूसरों को पैगाम देना हो तो मुख्तलिफ़ आवाज़ें निकालते और इशारे करते हैं। मसलन दो हरनों में लड़ाई हो जाए तो वो लड़ते हुए खूब गुर्राते और एक दूसरे को सींग मारने की कोशिश करते हैं। इसी तरह अगर कोई हरन ज़ोर ज़ोर से पैर ज़मीन पर मारे तो ये इस बात की निशानी है कि आसपास शेर या चीता मौजूद है। ख़तरा हो तो हरन दुम भी खड़ी कर लेते हैं ताकि रेवड़ के सभी अरकान होशियार हो जाएँ। हरन बुनियादी तौर पर एक दूसरे को सूंघ कर बहुत सी मालूमात हासिल करते हैं। दरअसल इनके जिस्म पर मुख्तलिफ़ जगह बू छोड़ने वाले गदूद वाक़ हैं। इन बुओं की मदद से हरन दूसरे के बारे में बहुत कुछ जान लेते हैं। इसीलिए हरन बहुत सा वक्त एक दूसरे को सूंघते हुए गुजारते हैं। हरन के बच्चे। हरनी साल में एक ता तीन बच्चे देती है। बच्चा पैदा होने के चंद घंटे बाद भागने दौड़ने लगता है, लेकिन माँ एक हफ़्ते तक इसे झाड़ियों में छुपा कर रखती है। बच्चा बहुत ताबे फरमान होता है और माँ का हर हुक्म मानता है। माँ भी बच्चे का बहुत ख्याल रखती है और इसे दिन में कई बार खाना खिलाती है ताकि वो ताकतवर हो जाए। बच्चे की खाल पर सफ़ेद धब्बे होते हैं, तब वो बहुत खूबसूरत और मासूम नज़र आता है। ताहम ये धब्बे एक दो माह बाद ख़त्म हो जाते हैं। जब बच्चा कुछ बड़ा हो जाए तो फिर वो हर वक्त माँ के साथ रहता है। माँ इसे खाना, पीना, दौड़ना और शिकारी जानवरों से बचना सिखाती है। बच्चा एक डेढ़ साल तक माँ के साथ रहता है। ख़ास बात यह है कि बच्चा बू छोड़ने वाली वाला कोई गदूद नहीं रखता, इसलिए शिकारी जानवर झाड़ियों में छुपे छुपे हुए बच्चे को ढूंढ नहीं पाते।
बारहसिंगा दुनिया के मशहूर हरन। बारहसिंगा सिर्फ असम और वस्ती भारत के सरसब्ज़ मैदानों में पाया जाता है। इसके लंबे खूबसूरत सींग दस ता बारह शाखें रखते हैं, इसीलिए ये बारह सींग सींगा कहलाता है। ये चार फीट तक ऊंचा, छः फुट लंबा और 280 किलो तक वज़नी होता है। पाड़ा हरन किसी ज़माने में सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब में बहुत मौजूद था, मगर अब कम ही मिलता है। ये दो अशारिया पाँच ज़ीरो फीट तक ऊंचा और तीन अशारिया सात पाँच फीट लंबा होता है और इसका वज़न पचास किलोग्राम तक होता है। भागते हुए कोई रुकावट आ जाए तो इसके नीचे से गुज़रने की कोशिश करता है। चीतल पाकिस्तान में पाया जाने वाला मशहूर हरन है, लेकिन अब नायाब है। इसकी सुर्ख खाल पर सफ़ेद धब्बे होते हैं। ढाई फीट लंबे छः सात शाखा सींग रखता है। तीन फीट ऊंचा और पचासी किलो वज़नी होता है। ये ज़्यादातर भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश में पाया जाता है। सांबर जनूबी एशिया का सबसे बड़ा हरन है। ये पाँच अशारिया तीन ज़ीरो फीट तक ऊंचा और पचास किलो वज़नी होता है। भारत और श्रीलंका के पहाड़ी जंगलों में मिलता है। इसके सींगों की लंबाई तीन अशारिया सात पाँच फीट तक होती है। सांबर की खाल का रंग गहरा गंदमी है। शेर इसका शिकार शौक से करता है। चंकारा से मिलिए। हरन वही जानवर कहलाते हैं जिनके सींग हर साल झड़ जाएं, लेकिन अल्लाह ताला ने हरनों से मिलते जुलते ऐसे जानवर भी पैदा किए हैं जिनके सींग एक बार निकल आएँ तो कभी नहीं झड़ते। इन्हीं जानवरों में चनकारा बहुत मशहूर है। एशिया और अफ्रीका में इसकी इक्यानवे अकसाम मिलते हैं। पाकिस्तान में मिलने वाला काला हरन दरअसल चनकारा है। ये पचास मील फ़ी घंटा की रफ्तार से भाग सकता है। ये सिर्फ किरथर नेशनल पार्क तक महदूद है। अमेरिका का हरन एलक दुनिया का दूसरा बड़ा हरन है। शुमाली अमेरिका और मशरकी एशिया में बसता है। पाँच फुट ऊंचा, आठ फुट लंबा और छः सौ किलो वज़नी है। ये पैंतालीस मील फ़ी घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है। सींग चार फीट लंबे और अठारह किलो वज़नी होते हैं। दिन में छः सात किलो पौधे और पत्ते खा जाता है। बर्फ़ानी इलाकों के एलक की खाल मोटी होती है ताकि वो शदीद ठंड से महफूज रहे। एलक बुलंद आवाज़ रखता है जो कई मील तक सुनी जाती है।
प्रोंग हॉर्न। हरनों और इससे मिलते जुलते जानवरों की दुनिया में सबसे तेज़ रफ्तार जानवर प्रोंग हॉर्न है। ये हर्न है और ना चंकारा, और माहिरीन इसे तीसरी किस्म करार देते हैं। ये सिर्फ़ अमेरिका में मिलता है। ये इकसठ मील फ़ी घंटा की रफ्तार से दौड़ता है। अम्पाला एक और मशहूर चंकारा है। ये मशरकी अफ्रीका के जंगलों में बसता है। तीन फीट ऊंचा और छिहत्तर किलो तक वज़नी होता है। जिल्द सुर्खी माइल गंदमी है। इसकी खसूसियत ये है कि भागते हुए तैंतीस फीट लंबी छलांग मार सकता है। तेज़ रफ्तार जानवर है। कभी तो चीता भी इसे पकड़ नहीं पाता। यही वजह है कि चीता तवील फासले तक तेज़ी से नहीं भाग सकता। नील गाय। नील गाय भी मशहूर चंकारा है। ये भारत, बांग्लादेश के जंगलों में पाया जाता है। गाय जैसी शक्ल सूरत और नीली रंगत रखने के बायस इसे ये नाम दिया गया है। चार पाँच फीट ऊंचा, साढ़े छः फीट लंबा और दो ढाई सौ किलो वज़नी जानवर है। अरबी महाता। अरबी महाता भी चंकारा है। इसे गज़ाल सहरा भी कहते हैं। ये तीन फीट ऊंचा और सत्तर किलो वज़नी होता है। सूंघ कर जान लेता है बारिश कहाँ हो रही है। सऊदी अरब के सहराओं में ग्यारह सौ अरबी महाता बसते हैं। हरन के बारे में कुछ मज़ीद मालूमात। सर्दियों में खुराक कम होने की वजह से हरन बहुत कम चलते फिरते हैं ताकि उन्हें ज़्यादा भूख ना लगे। अफ्रीका में एक किस्म का हरन सुर्ख हरन मिलता है। इसकी एक किस्म कश्मीर में मिलती और हंगोल कहलाती है। आम तौर पर हरन की उम्र 20 साल तक होती है, लेकिन हरनों की इकसाम के लिहाज से यह अरसा कम या ज़्यादा हो सकता है। हरन अमूमन रात को चलते फिरते हैं, क्योंकि तब शिकारी जानवर अपनी कछारों में आराम करते हैं। हरनों के बालों में हला होता है, जिसमें हवा मुकीद होती है। हरन इसी वजह से डूब नहीं पाते। सड़कों पर हर साल हरन टकराने की वजह से पंद्रह लाख हादसात होते हैं।